सर्वे बियर नमो नमह आज हम रिग वेदिक सुक्तों में रिग वेद के दस्वे मंडल का नबेवा सुक्त जो पुरुष सुक्त है आज हम उसका दस्वा मंत्र पढ़ेंगे पुरुष उक्त के रिषी नारायन और देवता परमेश्वर पुरुषे इस दस्वे वाले मंत्र में अब रिषी नारायन ये बता रहे हैं कि किस तरसे उस रष्टी उत्पादित उस सर्वाउत यग्ये से किस तरसे प्राणी उत्पन हुए उनी का उलेक रिषी नारायन ने उक्त मंत्र में किया है मैं मंत्र का वाचन करता हूँ पाट करता हूँ फिर हम इसके अर्थ को देखेंगे क्या केरें रिषी नारायन क्या केरें रिषी नारायन इस लोग इस मंत्र का अन्वे इस तरसे होगा तश्माद अश्वाह अजायंत ये केच उबिया दतह तश्माद गावह जगीरे तश्माद अजावयह जाता तस्मात यानि उस सर्वहुत नामक यग्य से जो प्रमेश्वर रिसी और प्रमेश्वर पुरुस के रिसी गन और सज्य गन देव गनों के द्वारा जिसको संपाधित किया जा रहा था प्रमेसर पूरुस रुपी हवी का सहरा लेकर उसी के संदर्ब बता रहें कि तस्माद अश्वाह अजायंत यानि उस सर्वहुत यगेशे अश्वा यानि अश्व उत्पन हुए या उस सर्वहुत नामक से शक्तिया उत्पन हुई क्योंकि अश्व शक्ति का भी परिचायक है तो इसलिए संद्रप में विसी नाराण किया रही कि उस सर्वहुत नामक यग्य से अश्व यानि अश्व अजायंद यानि उत्पन हुए और ये केचे उबयादत और जो कुछ भी उबयादत उबयादत दोनों और दानतों वाले जो प्राणी है वे भी उत्पन हुए यानि इस लोखीक जगत में जो दान्तों वाले जो प्राणी है उन्हें पसूर की उत्पती उस सर्वहुत नामक यग्य से हुई तश्मात गावह जगीरे यानि उस सर्वहुत यग्य से गावह यानि गाएं उत्पन हुई या रस्मिया जो उसका गाव का प्रियावाची है उसके संदर पर भी ले सकते हैं कि तश्मात गाव जगीरे यानि उसी से गाएं उत्पन हुई तश्मात अजावय जाता और उसी से अजावय यानि अजा अजा यानि बक्री और बक्री के जो बक्री के समाने एक भेड़े होती है अजा वय यानि उसी के तुल्य तो अजा वय बक्रिया और बेड़ आदी भी उस सर्वहुत नामक यग से हुई यानि रिसी नारायन के बताने का तातपर या कि परमेशेफर पूरूत से इस लोखिक जगत में दिखाई देने वाली सारी वस्टु ए चाहे वो चेतन है या अचेतन है कोई प्राणी जन है वे सारे उस परमेश्वर पूरूस की सता है उसी से उसकी उत्पति हुई है यो जो प्राणी जन हमें दिख़ई दे रहे हैं वे सारे भी उस परमेश्वर पूरूस से ही उत्पति हुई है इसे ये प्रतिभासित होसा हु यानि अश्वर्था शक्तिया उत्पन हुई ये केच उबियादत और जो कुछ भी दोनों और दान्तों वाले प्राणी है वे भी उस सर्वहुत नामक यगे से उत्पन हुई तरश्मात गाहव यानि उसी से प्रसित गाये उत्पन हुई और तरश्मात अजावय जाता और उस अर्थों को पुनह देखते हैं क्या करें इसी ना राएं तश्मात अश्वा जायंत ये केच उबियादत गाव जगीरे तश्मात तश्मात जाता अजावय तश्मात यानि उस सर्वहुत यगे से अश्वा यानि अश्वा उत्पन हुई ये केच उबियादत और जो दोनों और दातों वाले जो प्राणी है वेबी उस सर्वहुत या नामग यग्य से उत्पन हुए तस्त्मात गावह जगिरे उसी से गाएं उत्पन हुए और उस सर्वहुत नामग यग्य से उत्पन हुए सर्वह भियर नमो नमग आज हम पुरुष शुक्त का ग्यारवा मंत्र पड़ेंगे इस वाले मंत्र में अब रिसी नारायन ये बता रहे हैं कि उस परमेशुत पुरुष के जो सश्टी उत्पादन रुपी यग्य में जिस परमेशुत पुरुष को धारण किया गया उसका मुख क्या थी उसकी बुजाए क्या गई कई उसकी जंगाए तटा पेर क्या कहे मंत्र का वाचन करता हूं ततपस्चाथ हम इसके अर्थ को देखेंगे क्या कि रहे हैं परमेस्वर पुरुस के बारे में जिसी नारायन उक्त मंत्र में यत पुरुशम व्यददू कतिदाव्य कल्पयन मुखं की मश्य को बाहू का उरुपादा उच्छियते यत पुरुषम व्यददू कतिता व्यकल्पयन मुखम किम अश्य को बाहू का उरूपादा उचियते पंत्र का अन्वे इस तरह से होगा यत पुरुषम व्यददू कतिता व्यकल्पयन अश्य मुखम किम बाहू को का उरूपादो उचियते यत पुरुषम यानि जब पुरुषम यानि जब विराठ पुरुषको व्यददू यानि स्रष्टी उत्पादन रुपी यग्य में धारन किया गया तो कथिता व्यकलपे जानी कितने प्रकार से उसकी कलपना की गई कश्य मुखम किम यानि उसका पुरुष का मुख क्या था बाहुक को उसकी दोणों भुजाई क्या कही गई का उरू पादु उचेते ओर उसकी दोणों जंगाय कथा पेर क्या कहे गई उसके संदर्ब में रिसी नारायन भूमिका की रुप में बता रहे हैं कि यत पुरुशम व्यददू यानि जब विराट पुरुश को व्यददू यानि उसको स्रष्टी उत्पादन रुपी यग्य में धारन किया गया तो अश्य मुखम कीम यानि उसका मुख क्या था बाहु को उसकी दोनों भुजाए क्या कही गई का उरुपाद उच्चिते तता उसकी दोनों जंगाय तता पेर क्या कहे गए थे उस संदर्ब में रिसी नहराइन हमें बता रहे हैं कि यत पुरुशम व्यददू कतिदाव्य कल्पयन मुखम कीम श्य को बाहु का उरुपादा उच्चिते कि यत पुरुशम व्यददू यानि जब विराथ पुरुश को स्रश्चि उत्पादन रुपी यगे में धारन किया गया तो अश्य मुखम कीम यानि उसका मुख क्या था बाहु को यानि उसकी दोनों भुजाए क्या तिका उरुपाद उच्चे तता उसकी दोनों जंगाय तथा पेर क्या कहे गए थे इस प्रकार से सश्चि उत्पादन रुपी में जो चारों हमारे जो वर्ण हैं ब्रामन शेत्री वेश्य तथा सुद्र उनकी भूमिका के संदर्प में इस मंत्र में बताया है कि उनके पेर मूख उस परमेस्वर पूरुश के क्या कहे गए थे उस परमेस्वर पूरुश जो हे वख परमेस्वर पूरुश ही परमपिता परमेस्वर का अंस है और यह लोकिक जगत में दिखा येने वाली सारी स्रष्टी चाहिए श्य terrified है उसमें किश्चित रुप से उस परमेस्वर पूरुश का चेतन तत्व विढ्यमान है अगर जो प्राणी यह समझ जाता है कि इस लोकिक जीगत में दिख़ई देने वाली सारी वस्तुएं चाहे वह चेतन है या अगर अचेतन ताक को वह चेतन ताक के संदर में समर्चता है यानि अगर कोई भी व्यक्ति विशेश अगर अचेतन व्यस्तुएं जड़ है लेकिन अठीव वह समझ था कि इसमें चेतन ताक किसी समय रही है क्योकि यह प्रमेश्वर पूरुस के दूआरा इसकी उत्पती हुई है एसें समिभ प्राणी हो विजदों का मुल वाक्य है इसलिए या पार्मेस्वर पुरुष की सता के संद्रब में ही उसकी उपमा के संद्रब में भूमिका के संद्रब में उक्तम मंत्र रिसी नारायन ने संक्लित किया है नमो नमः आज हम रिसी नारायन के द्वारा विरचित पुरुष शुक्त का बार्वा मंत्र पढ़ेंगे इस वाले मंत्र में अब रिसी नारायन ये बता रहे हैं कि उस परमेस्वर पुरुष के मुक भुजाय जंगा तता पेर से किस-किस वर्ण की उत्पती हुई है उसका उलेक उक्त मंत्र में किया गया है मैं मंत्र का वाचन करता हूँ ततपच्चा थम इसके अर्थ को देखेंगे ये मंत्र परिक्षय उप्योगी है परिक्षय में पूझा भी जाता है तो इसलिए ध्यान से आप इसका पार्ट सुनिए और तत्पश्चात हम इसके अर्थ को देखेंगे क्या करें रिसी नारायन परमेस्वर पुरुस की सता से चारों वल्णों की उत्पतिको रखित कर परमान अश्य मुखम आसीद बाहुराजन trick उरूत अड़शयद वेश्यUM पद ब्याम सुद्रो अजायत क्या के रिसी नाराए परमान अश्य मुखम आसीद बाहुराजन क्रित हा अवरूत अच्याद वेश्यarm पदब्याम सुद्रो अजाय मंत्र का अनवे इस तरह से ओगा अश्य मुखम ब्रामन आशित बाहू राजन कृत ह उरूत तद अश्य यद वेश्य ह पदब्याम सुद्र अजायत अश्य मुखम ब्रामन आशित यानि उस प्रमेश्वर पुरूस के मुख से ब्रामन की उत्पति हुई बाहु राजन कृत और उस प्रमेस्वर पर की भुजाओं से शेत्रिय वन्स उत्पन हुआ यानि शेत्रिय राजन वर्ग की उत्पति है राजन वन्स की जो उत्पति है वह उस प्रमेस्वर पूरुस की दोनों भुजाओं से हुई उरु तद अश यत वेसश और उरु उरु काड़ते यहां पर जंगाय यानि उसके जंगाओं से वेश की उत्पति हुई पदव्याम सुद्रों अजयत और उसके पेरों से शुद्रवन की उत्पति हुई यानि परमेश्वर पुरुस से चारो वन उत्पती को बताता हुए विसी नारायन करे हैं कि अश्य मुखम ब्रामन आश्य यानि उस विराठ पुरुस के मुख से ब्रामन वन उत्पन हुआ बाहु राजन कृत और बाहु यानि भुजाओ से शेत्री वन उरु तद अश्य करने के लिए जो चार वन हैं ब्रामन, क्षत्रिय, फेश्य और सुद्र या चारो वन एक दूसरे के पूरक हैं कहने का दात्परी के चारो वन ही इस रष्ट्री को चलाय मान करने में साया के तो परमेश्वर पुरुस की सता उनके जो अंस है उनी से इनकी उत्पती हुए इ पुरु तद अश्य यद वेश्य हो और जंगाओं से वेश्य वन की उत्पती हुई पर्दव्याम शुद्र अजयत और पेरों से शुद्र वन की उत्पती हुई इस तरह से परमेश्वर के सर्ष्टी उत्पादा न्यूक से उस सर्वहुत्त यगि से ये चारो जो वन हैं ब्रामन चेत्री वेश्य तता सुद्र इनकी उत्पती उस परमेश्वर पुरुष के अंस से ही उत्पन हुई है परिक्ष्य उप्योगी है एक बार पुन्ह इसका वाचन कर इसके अर्थ को पुन्ह देखते हैं क्या केरें रिसी नाराय है ब्रामन अश्य मुखम आसीद बा ब्रामन वन उत्पन हुआ बाहू राजन कृत यानि उसकी बुजाओं से राजन वन ऊरूथ तद अश्य यद वेश्य और इसकी जंगाओं से वेश्य वन तता पदव्याम सुद्र अवजाद और पेरों से शुद्र वन की उत्पति हुई इस तरह से चारों वन यो सष्टी को चलायमान करने में साया के इंचालों वर्णी की उत्पती ब्रामन चेत्रिवेश तत्ता सुद्र की उस प्रमेश्वर पुरुष के अंसे से ही हुई है नमो नमः आज हम रिगवेदिक सुक्तों में पुरुष सुक्त जो रिगवेद के दस्वे मंडल का नवेवा सुक्ते ही जिसके रिशी नारायन और देवता परमेश्वर पुरुष है आज हम उस सुक्त का तेरवा मंत्र पढ़ेंगी इस वाले मंत्र में अब रिशी नारायन इस रष्टी के चक्र को चलायमान करने में जो चंद्रमा जो सुर्य जो वायू जो अगनी इनकी जो मतवती भूमिका रेती वो उस परमेश्वर पुरुष के अंस से कहां कहां से उत सुनिये फिर हम इसके अट को देखेंगी सर्ष्टी की उत्पती में चलायमान तत्व को लेकर सर्ष्टी का संचालन करने में जो चंद्रमा जो सुर्य जो वायू जता अगनी उस परमेश्वर पुरुष के अंस से कहां कहां से उत्पन हुए उसका उलेख करते हुए जिसी कि विभिन तत्व की उत्पत्त्रि को लेकित कर जीसी नारान बता रहें चंद्रमा मनसो जात अश चक्शो सुर्य जायत मुझात इंद्र अगनी वायू जायत अ इस तरह से होगा। पृणात वायू अजयत और उनके प्राण से वायू उत्पन हुई आप देखिए सृष्टिय उत्पादन कोब बताते हुए रिसी नारायन चुप कलपना किये उस कलपना को देखते हुए ऐसा लबता है कि जो कलपना आज हम जिसको कलपना समझ रहे हैं उस समय ये स्रष्टि उत्पादन जैग्य जो उत्पन हुआ वो स्रष्टि को चलाय मान करने से किस-किस प्रकार से किनकिन तत्वों की उस परमेस्वर पुरुस से उत्पति उसका रिश्णी नारायने बड़े ही सार गर्वित उसका उलेकर बता रहे हैं कि मनस चंद्रमा जात यानि उस विराट पुरुष के उस परमेस्वर पुरुष के मनसे चंद्रमा उत्पन हुआ चक्षो हो सुर्या अजायत और उस परमेस्वर पुरुष के चक्ष यानि आकों से सुर्य की उत्पत्य हुई मुखात इंद्र च अगनी च और परमेस्वर पुरुस के मुख से इंद्र और अगनी तथा प्राणा द वायु अजायत और उन परमेस्वर पुरुस से प्राण से वायु का जन्म हुआ अर्था प्राण से वायु उत्पन हुई हमारे सरीर को चलाइमान करने के लिए सबसे ज़्यादा जरूरत प्राण वायू की होती है और वो जो प्राण वायू है वो प्राण वायू से ही हम क्या करते हैं हमारा सरीर चलाइमान रहता जिसको हम ऑक्सिजन केते हैं उसी के संदर में बता रहे हैं कि रिसी नाराइन के प्राणों से ही बायू का जन्म हुआ यह वायू इस लो किक जगत में चलाइमान हुई इसलिए परमेश्वर पुरुस के विभिन अंसों से उस के अंसर तत्वक उलेखित कर रिसी नारान बता रहे है कि मनशर चंद्रमा जात यानि परमेशर पुरूस यानि उस विराठ पुरूस के मनसर चंद्रमा उत्पन हुआ चक्षो सूर्य अजायत उनके चक्ष यानि नेत्रों से सूरी की उत्पति हुई मुखात इंद्र चगनी मुख से इंद्र और अगनी और प्राणात वायु अजायत और प्राण से वायु उत्पन हुई मैं एक बार पुनह मंत्र का वाचन करता हूं तत्पच्चा थम इसके अर्थ को देखें के क्या करें हैं रिसी नारायन चंद्रमा मनसो जात चक्षो सुर्या अजायत मुखाद इंद्र अगनीश्च प्राणात वायु अजायर यानि मनस्य चंद्रमा जात यानि परमेश्वर यानि उस विराट पुरुष के मनस से चंद्रमा उत्पन हुआ चक्षो सुर्या अजायत उसके चक्ष यानि नेत्रों से सुर्य से आखों से सुरिक उत्पति हुई मुखात इंद्रच अगनीच परमेस्वर पूरुष के मुख से इंद्रव अगनी उत्पन होए तता प्रानात वायूर जाये तता उनके प्रान से वायू का जन्म हुआ इस प्रकार से स्रश्टी के उत्पादित में ये विविन तर्प उस परमेस्वर के विविन अंसों से उत्पन झाल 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 झाल